जब मीठा खाने का मन हो आपका तो ये एकदम ही नई तरह की ठंडी ठंडी मिठाई बना लीजिए, जिसके लिए Sirf 2 cup doodh चाहिए, ना मावा चाहिए, ना चाशनी चाहिए। घर पर आसानी से किचन में मिल जाने वाली चीज़ों से ही ये शानदार सी मिठाई बनकर के तैयार हो जाएगी, जो कि एकदम सस्ती सुंदर है और बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी है। क्योंकि ये इतनी रस भरी और इतनी सॉफ्ट है कि मुँह में जाते ही घुल जाएगी और बनाने में इतनी आसान कि पलक झपकते ही बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, ईट Yammiecious पर आपका स्वागत है। इसके लिए सबसे पहले हमें दही लेनी है। यहाँ पर हम आधा कप दही एक मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे। जो दही है वो ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, घर की फ्रेश दही होगी तो बहुत अच्छा रहेगा। अब इस दही में हम पिसी हुई चीनी मिक्स करेंगे। तो तकरीबन तीन से चार चम्मच भर के ये पिसी हुई चीनी हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर आप चाहें तो चीनी बिना पीसे भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन चीनी का पाउडर डालेंगे तो वो दही में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो बस अब ये पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है, अच्छे से दही के साथ हम इसको मिला लेंगे। फिर इसके बाद आप देखिए मैंने यहाँ पर मिल्क पाउडर लिया है, ये चार टेबल स्पून मिल्क पाउडर है, ये हम इसमें डालेंगे। तो यहाँ पर ये पूरा मिल्क पाउडर हम इसमें नहीं डालेंगे, थोड़ा मैंने बचा लिया है, इसका इस्तेमाल हम आगे करेंगे। और जो दो टेबल स्पून मिल्क पाउडर मैंने इसमें डाला है, इसे अच्छे से इस मिक्सचर के साथ हम मिला लेंगे। अब हमारा ये ठंडा ठंडा मीठा सूजी से बनने वाला है, तो इसके लिए हम यहाँ पर एक कप सूजी लेंगे और सूजी को इस तरह से मिक्सचर में डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इसका हमें बैटर बनाकर तैयार करना है, तो पहले हम इसे मिला लेंगे और फिर आगे जब हमें ज़रूरत लगेगी तब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से इसे मिला लेंगे। अब जो सूजी होती है इसे रेस्ट पर रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि सूजी पानी को अब्जॉर्ब करके फूलती है। तो यहाँ पर इस तरह से बैटर बना लेने के बाद हम इसको 15 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। अब एक कढ़ाई में हम डालेंगे 2 cup doodh. यहाँ पर हम मेजरिंग कप से 2 cup doodh ले रहे हैं। इसके लिए जो मिल्क पाउडर हमने बचा कर रखा है वो हम इसमें डाल देंगे और दूध के गर्म होने से पहले हमें इसमें मिल्क पाउडर डालना है ताकि ये दूध के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा और मिल्क पाउडर की गुठलियाँ नहीं बनेगी। एक बार जब दूध में उबाल आ जाएगा फिर हम इसमें बाकी की चीज़ें मिक्स करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पर दूध अच्छे से उबलने लगा है। गैस की आंच को हम थोड़ा स्लो पर कर देंगे और फिर इसमें हम डालेंगे कंडेंस मिल्क, जिसे मिल्क मेड के नाम से भी जाना जाता है। तो ये मैं इसमें वन फोर्थ कप डाल रही हूँ। फिर इसके बाद जितनी हमें ज़रूरत लगेगी उतना हम इसमें चीनी मिक्स करेंगे। तो क्योंकि कंडेंस मिल्क काफ़ी ज़्यादा मीठा होता है तो मैंने इसमें बस ये दो चम्मच चीनी मिक्स की है। बाकी आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए डालेंगे वनीला एसेंस। तो आप देखिए इस तरह का जो वनीला एसेंस होता है, जो कि ज़्यादातर हम केक में या आइसक्रीम में इस्तेमाल करते हैं, वो हम इसमें डालेंगे। तो कुछ ड्रॉप्स वनीला एसेंस की मैंने इसमें डाल दी है। इसी के साथ साथ ये थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर लिया है वन फोर्थ टी स्पून इलायची का पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब इस दूध को हमें बहुत ज़्यादा रिड्यूस नहीं करना है, बस इसको इतना पका लेना है कि ये हल्का सा थिक हो जाए। आप देख सकते हैं ये जो दूध है रसमलाई के दूध जैसा हो गया है। बस ये ऐसा ही होना चाहिए क्योंकि जब ये ठंडा होगा तो इसमें और भी थिकनेस आ जाएगी और हमें हमारी मिठाई को एकदम रस भरा बनाना है। तो बस गैस की आंच को बंद करने से पहले तेज करेंगे और एक अच्छा सा इसका उबाल ले लेंगे और फिर इस दूध को हम साइड में रख लेंगे। अब ये जो हमने सूजी का बैटर बनाया हुआ है ये अच्छे से सेट हो गया है, तो इसको हम चेक कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं प्यासी सूजी ने अच्छे से पानी को अब्जॉर्ब कर लिया है और जो बैटर है ये पहले से गाढ़ा हो गया है। तो अभी हमें इसमें थोड़ा और पानी मिक्स करना है और इसको थोड़ा सा पतला करना है। फिर इसके बाद इस बैटर में भी हम ये थोड़ा सा वनीला एसेंस डाल देंगे। अगर आप चाहें तो फ्लेवर के लिए केवड़ा एसेंस का या फिर सिर्फ इलायची का पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जो फ्लेवर है वो आप अपनी पसंद से इसे दे सकते हैं। फिर इसके बाद ये हम इसमें दो टेबलस्पून बिना किसी फ्लेवर का रिफाइंड ऑयल डालेंगे। अब आप देखिए मैंने ये हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर लिया है। ये बेकिंग पाउडर हम ज़्यादातर केक में इस्तेमाल करते हैं, तो ये हम इसमें डाल देंगे और इसी के साथ साथ वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें खाने वाला मीठा सोडा ऐड करेंगे। इसे बेकिंग सोडा के नाम से भी जाना जाता है और ये दोनों डालकर हल्के हाथों से हम इसे बैटर में मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद बस हम इसको इस तरह के अप्पे पैन में बनाकर तैयार करेंगे। तो ये अप्पम पैन होता है, इसकी जो ये कैविटीज़ है इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा तेल इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। तो एक बार हमें इसे मीडियम स्लो आंच पर अच्छे से गर्म करना है और फिर जब इसमें से हल्की हल्की सी हीट आने लगेगी तब हम गैस के आंच को एकदम स्लो पर कर देंगे। और फिर हमने ये जो सूजी का बैटर बनाया है ये हम इसमें इस तरह से डालेंगे। पूरा ऊपर तक नहीं भरना है क्योंकि ये जो बैटर है ये अभी फूलने वाला है। तो इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देंगे और अच्छे से इन्हें एक तरफ से पकने देंगे। लगभग दो से तीन मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएंगे और अब हमें इन्हें पलटकर दूसरी साइड से भी सेकना है। तो पलटने से पहले थोड़े-थोड़े तेल की बूंदें हम इनके ऊपर डाल देते हैं और फिर इस तरह से पलटकर दूसरी साइड से भी हम इन्हें अच्छे से सेक लेंगे। तो इस तरह से ये हमारे सूजी के मीठे मीठे केक जैसे अप्पे बनकर के तैयार हो जाएंगे। आप देख सकते हैं दोनों ही तरफ से ये अच्छे से कलर चेंज कर चुके हैं और काफ़ी अच्छे से ये फुले फुले हो गए हैं। तो इन्हें हम प्लेट पर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने ये सारे सूजी केक अप्पे बना लिए हैं और अब बस हमने जो दूध बनाया है वो हम इस पर डालेंगे। अभी ये अप्पे भी गर्म है और दूध भी हमें गरम-गरम इस पर डालना है। फिर बस अच्छे से इन्हें डिप करने के बाद हम इन्हें फ्रिज में रखकर ठंडा कर लेंगे और फिर ठंडा-ठंडा इन्हें सर्व करेंगे।
जितनी देर तक हम इन अप्पों को इस मीठे मीठे रस में रखेंगे, उतने ही ज़्यादा ये रस भरे हो जाएंगे और फूल कर सॉफ्ट हो जाएंगे। मिठाइयाँ तो आपने बहुत तरह की खाई होगी, लेकिन ये सूजी की 2 cup doodh से बनी मीठी मीठी ras appe की रेसिपी आप इस गर्मी में ज़रूर बनाकर खाएं, क्योंकि ठंडा ठंडा इसे खाने का मज़ा ही कुछ और आएगा। और फिर इसके बाद अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, सभी के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें, ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। टिल then enjoy this मीठे मीठे ठंडे ठंडे ras appe and thanks for watching Eat Yammiecious.